और आई ये फटाफ़र कबरों के बादा बात करेंगे खटाखट, खटाखट, खटाखट सियासत की पीए मोधी ने प्रताबगड की रैली में राहूल गांधी के खटाखट वाले बयान पर चम कर पलटवार किया राहुल गांदी ने राइबरेली में खटाखट सियासत को और गर्मा दिया है उन्होंने काया कि मैं खटाखट बैंक अकाउंट में पैसे डालने की बात करता हूं तो प्रधान मंत्री टकाटक बयान दे देते हैं आपको सुनाते हैं कैसे देश की सियासी खटपट खटाखट शब्द में तबदील हो चुकी है देखी रिपोर्ट भारत आत्मा निर्फर अपने आप बन जाएंगे और कोई पूझता है तो कैसे है तो भेले खटाखट खटाखट ये सोचते हैं नई हाइवेड अपने आप बन जाएंगे और कोई पूझे कैसे है अरे छोड़ो यार खटाखट खटाखट ये सोचते हैं भारत ते गरी भी दूर हो जाएगी कोई पूझे कैसे है तो भले खटाखट खटाखट अरे कोई इनके दिमाग को भी जरब बता दो कब राइबरली की जंता भी खटा खट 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 बेजेगी गर अमेठी से गए राइबरली से भी जाएंगे तो पांचवी चरन में अमेठी और राइबरली का रण और भीशन हो चुका है क्योंकि एक तरफ बीजेपी के चानक के अमिश्या रिकॉर्ड कायम करने के लिए रननीती बिठा चुके हैं तो वहीं दूसरी तरफ दो लड़कों की जोड़ी की सियासी केमेस्ट्री अब राइबरली और अमेठी में भी दिख रही है आपको दिखाते हैं से जोड़ी ये रिपोर्ट प्राइबरली की जंसा भी उत्तर प्रदेश की सबसे होट सीट अमेठी और राइबरली जहां गांधी परिवार की प्रतेश्ठा दाव पर लगी है राहुल गांधी के लिए साख का सवाल है और बीजेपी के लिए रिकॉर्ड कायम करने की चुनोती है इसी रणनीती के साथ बीजेपी के क्यानक के एक तीर से दो नुशाना लगा रहे हैं तो पीएम मोदी कह रहे हैं शहजादे अमेठी से गए राइबरली से भी जाएंगे खटा खट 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 अरे कोई इनके दिमाग को भी जराब बता दो कब राइबरली की जनता भी खटा खट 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 बेजेगी गार अमेठी से गए राइबरली से भी जाएंगे पांचवे चरण की लड़ाई इसलिए भी दिल्चस्ट है क्योंकि स्मृती इराणी की अमेठी और राहुल गांधी की राइबरली सीट पर वोटिंग होगी जिसके लिए कांधी परिवार के साथ ही बीजेपी के चाणके ने भी मोर्चा सम्हा लिया है और मंच से सियासी बान छोड़े जा रहे हैं अब हम लोग कहते हैं 400 पार 400 पार मगर ये दो सीट ऐसी है ना ये दो सीट पर कमल खिला दो तो 400 पार यहां से ही हो जाएगा और कहीं जाने की जरुरत नहीं है मुझे बताओ राइबरेली और अमेटी में कमल खिलाओगे क्या जरा जोड़ से बोलो खिलाओगे क्या हमारे दोनों पत्तियासी आगे आई जाए सूतिबेर और दिनेजी सूतिबेर और दिनेजी को जिताओगे क्या आज मनोज पांडे जी हमारे साथ आए मनोज जी आगे आईए मनोज जी ने सनातन का साथ देने के लिए बारतिये जनता बार्टी जोइन किये अमेठी का हराण छोड़ने के बाद राहुल गांधी राय परेली पहुँच गए लेकिन उनको अपनी जीत से ज्यादा स्मृति इरानी को हराने की फिक्र है तब ही तो राहुल गांधी एक लिश यादब के साथ अमेठी में रैली करने पहुचे और निशाने पर बीचे पिको लिया लेकिन इस मृति इरानी ने भी करारा पलट वायर किया कि अमेठी पहली बार में यहां 42 साल पहले आया था जब मैं बारा साल का बारा साल का बच्चा था अपने पिता के साथ आया 42 साल हो गए और मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जो भी मैंने राजनेती में सीखा है वो अमेठी की जनता ने मुझे सिखाया है जो पांच दशक राज करते रहे वो कलेक्टर का ओफिस तक नहीं बनवा पाए आज मेरे छेत्र में जिसने सुशासन की अच्छे शासन की और अच्छे शासत के प्रत्रिधी के नाते शिला न्यास किया विकासकारियों का आज अमेठी की जनता की ओर से उन्हीं अमिच्छा जी को आभार व्यक्त करती हूं अमिद भाई आपने 2019 में का था अमेठी है तयार अब की बार मोधी सरकार आज अमेठी और राय वरेले की ओर से विनम्रता से आपके चड़नों में निवेदन रखती हूं हम दोनों हैं तयार अब की बार फिर एक बार मोधी सरकार उत्तर प्रदेश में दो लड़कों की जोड़ी की सियासी केमिस्ट्री सिर्फ चुनावी रैलियों के मंच पर ही नहीं बलकि जमीनी अस्तर पर भी दिख रही है अखलेश यादव ने चुनावी तपिश के साथ ही अपने कारेकरताओं को हिदायर दी थी कि उत्तर प्रदेश में जिन लोगसभासीटों पर कॉंग्रेस चुनाव लड़ रही है वहाँ वो ये मानकर पूरी ताकत लगाएं कि सपा का उमिदवार ही चुनावी मैदान में है उनकी ये हिदायत गांधी परिवार के गढ़ माने जाने वाले राई बरेली और अमेठी में जमीनी अस्तर पर नज़र आ रही है एक तरफ दो लड़के राई बरेली और अमेठी जीतने के लिए पूरी ताकत जोग चुके हैं तो दूसरी तरफ अमिश शाह ने राई बरेली में सपा विधायक मनोज बांडे को बीजेपी में शामिल कर इंडिया गठवंधन के मनोबल पर करार अप प्रहार किया है येर रिपोर्ट न्यूज एटीब जै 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 श्री लाँ और आईए बागे बरते बात करते हैं सोनिया गांधी की भावुक अपील की राहूल गांधी के लिए पूरा परिवार राई बरेली में नज़र आया सोनिया गांधी से लेकर प्रियांका गांधी तक सब राहूल गांधी के लिए वोट की अपील करते हुए मंच से नज़र आये इस दोरान सोनिया गांधी ने कहा कि मैं आपको अपना बेटा सौंप रही हूँ जैसे आपने मुझे अपना माना वैसे ही राहुल को अपना मान कर अपना भरोसा दीजे राहुल आपको निराश नहीं करेगा मेरा सब कुछ आपका दियाख वाप है तो भाई और बहनों मैं आपको अपना बेता सौप रही हूँ अपना बेता सौप रही हूँ जैसे आपने मुझे अपना अपना माना वैसे ही वैसे ही राहुल को अपना मान कर रखना है ये राहुल आपको मिराश नहीं करेगा